Samsung के M series के बाद इंडिया में लॉन्च हो गई है सैमसंग की A series. तो हमारे पास है सैमसंग का A50। तो आज के इस वीडियो में मैं यहाँ पर इसकी Unboxing करने वाला हूँ, इसके खास फीचर्स के बारे में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को कर दो लाइक, चैनल को कर दो सब्सक्राइब, क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं हमेशा अपने चैनल पर लेकर आता हूं। तो चलिए फटाफट से करते हैं इसकी Unboxing.
तो इस बॉक्स में है Samsung Galaxy A50, जो कि हाल ही में इंडिया में लॉन्च हो गया है। यहाँ पर लिखा है Samsung Galaxy A50। इसके पीछे यहाँ पर इसके सारे फीचर्स के बारे में लिखा है। हमें यहाँ पर इन्फिनिटी you display मिलता है, ट्रिपल रियर कैमरा सेंसर मिलता है और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिलता है। तो चलिए ओपन करते हैं इस बॉक्स को और देखते हैं इसके अंदर हमें क्या क्या मिलता है। यह है Samsung Galaxy A50। इसको थोड़ा साइड को रखते हैं और देखते हैं इस बॉक्स के अंदर हमें और क्या क्या मिलता है। यह है ट्रैवल अडेप्टर, जिसकी आउटपुट रेटिंग है 9 वोल्ट 1.67 एम्पियर, जो फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। और यह है USB-C type cable. और हमें यहाँ पर मिलते हैं ये सिंपल ईयरफोन्स। इस छोटे से बॉक्स में हमें यूजर गाइड और सिलिकॉन केस मिलती है। सिलिकॉन कवर लगाने के बाद इस हैंडसेट का लुक बहुत ही बढ़िया दिखता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यह है Samsung Galaxy A50, जो कि दिखने में बहुत ही खूबसूरत है। चलिए इसको बूट करते हैं। यहाँ हमें मिलता है ट्रिपल रियर कैमरा सेंसर, उसके नीचे है LED flash. Right side में यहाँ पर है वॉल्यूम रॉकर्स और पावर ऑन ऑफ बटन। इसकी थिकनेस है 7.7 mm, हाइट है 158.5 mm, विड्थ है 74.5 mm और इसका वेट है 166 ग्राम। यहाँ पर है 3.5 mm audio jack, USB-C type port, microphone और स्पीकर ग्रिल। लेफ्ट साइड में यहाँ पर है सिम ट्रे, जिसमें हमें डेडिकेटेड मेमोरी कार्ड का स्लॉट मिलता है। और यहाँ पर है नॉइज कैंसिलेशन सेकेंडरी माइक्रोफोन। और यहाँ पर नॉच में है ईयरपीस और 25 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा सेंसर। तो यहाँ पर हमें मिलता है 6.4 इंच का full HD plus infinity O super AMOLED display. Super AMOLED display होने की वजह से यहाँ पर हमें कलर्स बहुत ही खूबसूरत मिलते हैं। इसके बैक साइड में जो मटेरियल यूज किया है वो है पॉलीकार्बोनेट का, लेकिन इसे देखकर ऐसा नहीं लगता है कि ये पॉलीकार्बोनेट है। इसके बैक साइड में अगर आप लोग बैक कवर यूज नहीं करते हैं तो इसके पीछे डेफिनेटली स्क्रैचेस आ सकते हैं। सैमसंग वन UI के जो आइकन्स है वो सैमसंग के पुराने UI के बदले काफ़ी बड़े दिखते हैं। अब यहाँ पर सेट करते हैं इसके फिंगरप्रिंट स्कैनर को, जो कि इन डिस्प्ले है।
तो चलिए अब सेट करते हैं इसके फेस अनलॉक को। अबाउट फोन में One UI 1.1 के साथ Android Pie 9 मिलता है। अब यहाँ पर चेक करते हैं इसके इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर को कि ये किस तरह से काम करता है। यहाँ पर हल्का सा लेट ज़रूर महसूस होता है, लेकिन आदत पड़ने के बाद ये भी ठीक हो सकता है। इसका फेस अनलॉक बहुत ही अच्छी तरह से काम करता है, लेकिन आंखें बंद करने के बाद भी ये अनलॉक हो जाता है। लेकिन अपडेट की मदद से सैमसंग इसे ठीक कर सकती है। अब चेक करते हैं डुअल 4G VoLTE support को। यहाँ पर मैंने जियो के दो सिम कार्ड लिए हैं। देखते हैं यहाँ पर डुअल 4G VoLTE का सपोर्ट मिलता है या नहीं मिलता है। तो यहाँ पर हमें डुअल 4G VoLTE का सपोर्ट मिलता है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर चेक करते हैं इसके साउंड क्वालिटी को। इसके कैमरा सेक्शन में हमें बहुत सारे मोड मिल जाते हैं। इसके कैमरास के बारे में मैंने डिस्क्रिप्शन में लिखा है, आप वहीं से देख सकते हैं। यहाँ पर हमें panorama mode, pro mode, live focus, photo mode, video mode, slow motion और हाइपरलैप्स के ऑप्शन मिलते हैं। यहाँ पर जो 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल सेंसर है वो वीडियो मोड में भी काम करता है। बिक्सबी विजन और AR emojis का सपोर्ट भी हमें यहाँ पर मिलता है। इसके कैमराज में हमें बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, उसके तहत हम लोग इसे कस्टमाइज कर सकते हैं। इसके फ्रंट और रियर कैमराज के ज़रिए मैंने कुछ फोटोज़ और वीडियोज़ लिए हैं, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं।
इन सारे फोटोज़ को मैंने डे लाइट में यहाँ पर क्लिक किया है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हमें किस तरह से क्वालिटी देखने को मिलती है। यहाँ पर यह है लाइव फोकस, बैकग्राउंड किस तरह से ब्लर हुआ है आप देख सकते हैं। यह है लॉन्ग शॉट। 25 + 5 + 8 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा सेंसर हमें यहाँ पर देखने को मिलता है और 25 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा सेंसर हमें यहाँ पर मिलता है। यह है सेल्फी शॉट और यह है हाइपरलैप्स मोड। इस वीडियो को मैंने 1080p में शूट किया है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर।
तो साथियों, अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि अपकमिंग स्मार्टफोन और टेक्नोलॉजी के अपडेट्स के बारे में ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं हमेशा अपने चैनल पर लेकर आता हूं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।